कमोडिटी मार्केट से जुड़ी हर खबर सिर्फ NewsMarkets24 पर। खबर काम की।
नमस्कार दोस्तों, NewsMarkets24 channel में आप सभी का फिर से स्वागत है। रोजाना के तरीके में अजय सिंह आप लोगों के साथ उपस्थित हूँ खाद्य तेल बाजारों की जानकारी के साथ। खाद्य तेल बाजारों में सोया ऑयल, पामोलिन में किस तरीके से कामकाज हो रहा है, के एल सी में क्या स्थिति है, सारी जानकारी विस्तार से देंगे। साथ ही साथ गेहूं बाजारों में क्या स्थिति है, किस तरीके से गेहूं के भाव हैं, किस तरीके से दालों में कामकाज हो रहा है, शुगर बाजार में क्या स्थिति है, सारी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप हम आपको यहाँ पर देने की कोशिश आपको करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम के एल सी की हलचल करते हैं तो के एल सी में सबसे पहले के एल सी में आपने देखा कि कल की के एल सी में आपने देखा चार हज़ार रिंगिट के ऊपर के एल सी जाती हुई बाजारों में दिखाई दी। चार हज़ार रिंगिट के ऊपर के एल सी सस्टेन होगी तो बाजारों में क्या स्थिति बनेगी, यहाँ से के एल सी कितनी बढ़ सकती है, क्या स्थिति बन बन सकती है, किस तरीके से आप बाजारों में कामकाज करेंगे। तो जैसा कि NewsMarkets24 ने लगातार सैंतीस सौ रिंगिट के आसपास से ही बाजारों में आपको बताया था कि चार हज़ार रिंगिट के एल सी में आपको जाती हुई दिखाई देगी। आप भी इसी तरीके से एडवांस मार्केट के लेवल, मार्केट की जानकारी, मार्केट पे किस तरीके से सोया तेल में रणनीति बाजारों में आपको NewsMarkets24 ने दी और किस तरीके से बाजारों में <clears throat> बाजारों में किस तरीके से आ, आप मस्टर्ड ऑयल में बाजारों में खरीदारी करी, सरसों सीड में किस तरीके से खरीदारी करी, सारी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर मिलती है। तो आप इसके लिए कहीं पर आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप मॉर्निंग नाइन फोर्टी फाइव का आप हमारा शो ज्वाइन करना ना भूलिए। नौ बज के पैंतालीस मिनट का शो ज्वाइन करिए। स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहा होगा, वहाँ पर जाके डिटेल लीजिए, मार्केट के ट्रेंड और व्यू से समझ के मार्केट को कामकाज करिए। तो स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहा है, डायरेक्ट आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिलेगा, वहाँ से भी संपर्क करिए। स्क्रीन पर नंबर है, वहां से भी आप डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं और मार्केट पे किस तरीके से आप बाजारों में मुनाफा कमाएंगे उसकी रणनीति को समझ सकते हैं। तो बात करेंगे अब लोकल बाजारों में क्या स्थिति बाजारों में होती हुई नजर आ रही है। तो लोकल बाजारों में अगर बात करें तो सोया ऑयल का बाजार धीरे धीरे निन्यानवे रुपये पर पहुंचता हुआ दिखाई दिया। पामोलिन का बाजार साढ़े तिरानवे रुपये हो गया। राइस ब्रान ऑयल का बाजार तिरानवे रुपये, मस्टर्ड ऑयल का बाजार एक सौ बाईस रुपये। मस्टर्ड ऑयल और राइस एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे के हिसाब से चल रहे हैं। मस्टर्ड ऑयल में तेजी आएगी, स्वाभाविक है। राइस ब्रान में जो ब्लेंडिंग का काम करते हैं, जो मिक्सिंग ऑयल का काम करते हैं, बाजारों में यहाँ पर तेजी देखने को मिलेगी। सोयाबीन सीड में जबकि बड़ी तेजी के बाजारों में संकेत नहीं मिल रहे हैं। सोयाबीन सीड सोयाबीन सीड एक रेंज बाउंड, एक दायरे में कामकाज होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। अमेरिका में अगर बात करी जाए तो एक नए सोयाबीन की बिजाई फास्ट होने से दूसरे दिन भी सीबॉट और सोयाबीन के वायदे में बाजारों में गिरावट देखी गई है। दो दिन में सोयाबीन बारह पॉइंट पचास डॉलर, सोयामील उन्नीस डॉलर टूटा है, जबकि सोया तेल की बात करेंगे तो इसके विपरीत बीस डॉलर तेज हुआ है। तो ये ये आपको बताया कि किस तरीके से बाजारों में कल एक बड़ी खबर के निकल निकल के आई है। कल चीन अपने रिजर्व स्टॉक में दस लाख टन सोयाबीन नीलाम करेगा। सीजन अंत में कॉटन स्टॉक का तीन साल से कम होने वाला है। पिछले साल इकतीस फीसदी कम रहेगा। इस साल उत्पादन कम है तो सप्लाई भी घटने की संभावना आपको यहाँ पर प्रबल होती हुई दिखाई देगी। अगर पोर्ट सर्वेयर के काकीनाडा चेन्नई में सन ऑयल का स्टॉक की बात करी जाए तो दो सप्ताह से छियासी से अट्ठासी हज़ार टन की रेंज में ही कामकाज होता हुआ नजर आ रहा है। कांडला मुंद्रा में सोया तेल का स्टॉक छाछठ हज़ार टन की रेंज में है। नॉर्थ जोन में पोर्ट पे सी पी ओ का स्टॉक स्टॉक इस सप्ताह पिछले सप्ताह से अड़तालीस हज़ार टन से सात हज़ार टन कम हुआ है। कांडला मुंद्रा पोर्ट पे फैटी स्टॉक भी खत्म हो गए हैं। तो ये पोर्ट की स्थिति है। पोर्ट के बारे में भी हमने आपको बता दिया पोर्ट पे बाजारों में किस तरीके से। अगर मई की बात करी जाए तो मई का मई में बाजारों में दूसरे हफ्ते में बहुत ज़बरदस्त तेजी देखी गई। सरसों तेल में आपने देखा एक से पंद्रह के पहले हाफ में छः रुपये किलो की तेजी हुई, उसके बाद बाजार में तेरह रुपये किलो। अगर मस्टर्ड की बात करी जाए तो टोटल बीस रुपये किलो की तेजी देखी गई। इंदौर रिफाइंड में पहले हाफ में डेढ़ रुपया, उसके बाद साढ़े चार रुपये की तेजी हुई है। ओलिन में भी पहले हाफ में साइलेंट रहा, लेकिन कल परसों में जो एक डेढ़ रुपये की गिरावट थी उसको कवर करते हुए एक डेढ़ रुपये किलो प्लस हुआ है। कॉटन रिफाइंड रिफाइंड में कोई फिलहाल मूवमेंट नहीं देखा गया है। सनफ्लावर ऑयल में आप बाजारों में बढ़त के साथ ही बाजारों में कामकाज होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो ये जानकारी हमने आपको बता दी कि किस तरीके से बाजारों में कामकाज हो रहा है। अगर कांडला पोर्ट की अगर स्थिति की अगर हम बात करेंगे, कांडला पोर्ट पे क्या स्थिति है। कांडला पोर्ट पे क्रूड पाम ऑयल का बाजार आठ सौ छियासी रुपये, फॉरवर्ड में आठ सौ छियासठ रुपये पे कामकाज रहा। पामोलिन का बाजार नौ सौ दस रुपये पे कामकाज बोला गया, जबकि सोया रिफाइंड का बाजार नौ सौ पचास रुपये, सोया डिगम आठ सौ अस्सी रुपये, फॉरवर्ड में आठ सौ सत्तर रुपये। और अगर हम यहाँ पर सनफ्लावर ऑयल की अगर चर्चा करेंगे तो नौ सौ पचास रुपये पर बाजारों में कामकाज होता हुआ नजर आ रहा है। अब बात कर लेते हैं किस तरीके से कल के एल सी की स्थिति रही। तो के एल सी की अगर हम बात करें, कल तिहत्तर रिंगिट की जोरदार तेजी देखी गई, चार हज़ार तैंतीस रिंगिट तक के एल सी हो गई। सीबॉट जो बाजार बंद हुआ है छत्तीस सेंट की बढ़त देखी गई है, मामूली बढ़त। सुबह के एल सी माइनस उनतीस रिंगिट खुली है, अभी करंट में माइनस तीस रिंगिट गिरावट के साथ ही कामकाज होता हुआ नजर आ रहा है। तो बाजार में आप देखेंगे कि <clears throat> बाजार में निचले स्तर से सुधार बाजारों में देखा जा रहा है। जो लोग निचले स्तर से मस्टर्ड ऑयल में खरीदारी करके आए हैं, ऊपरी स्तर पर आराम से प्रॉफिट बुक करना ना भूलिएगा, प्रॉफिट जरूर बुक करिएगा। बाजार में कहीं पर कुछ आपको डिप मिलता है, कहीं करेक्शन मिलता है एक से दो रुपये किलो का। मस्टर्ड ऑयल में भी इसी तरीके से हाफेड में जो सरसों की बिकवाली चल रही है उसका प्रेशर अगर बाजारों में देखने के लिए मिलेगा तो थोड़ी बहुत आपको बाजारों में यहाँ पर नरमी देखने को मिल सकती है। उसका प्रेशर अगर जब भी देखने को मिले तो फिर वहाँ पर आप एंट्री करेंगे तो बेटर रहेगा। बाकी एग्जैक्ट लेवल की आपको जानकारी जाननी है दो जून में कि दो जून को आपको लेवल मिलेगा, दो जून में किस तरीके से बाजारों में कामकाज होगा, पूरे जून मंथ का आपको एक्सक्लूसिव वीडियो आपको दो जून को पब्लिश हो जाएगा। तो जो लोग भी जुड़े होंगे उनको एडवांस मिल जाएगा। आप लोग अगर डायरेक्ट उस पर चैनल पे होंगे तो आपको आठ से दस दिन बाद मिलेगा। तो अभी आप जाइए, स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहा होगा, वहाँ जाके आप डिटेल ले सकते हैं, मार्केट के ट्रेंड और व्यू को समझ सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं सोया ऑयल सी पी ओ के सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या है। तो सोया ऑयल का आज का सपोर्ट का लेवल निन्यानवे रुपये, रेजिस्टेंस का लेवल एक सौ एक रुपये, पामोलिन का सपोर्ट का लेवल तिरानवे रुपये, रेजिस्टेंस का लेवल सिर्फ चौरानवे रुपये, राइस ब्रान का सपोर्ट का लेवल इक्यानवे रुपये, रेजिस्टेंस का लेवल चौरानवे रुपये, मस्टर्ड सीड का सपोर्ट का लेवल इकसठ सौ पचास रुपये, रेजिस्टेंस का लेवल की अगर हम बात करेंगे तो तिरसठ सौ पचास रुपये, सोयाबीन का सपोर्ट का लेवल सैंतालीस सौ रुपये, रेजिस्टेंस की लेवल की अगर हम बात करेंगे तो अड़तालीस सौ पचास रुपये बाजारों में देखा जा रहा है। तो बाजार में आप देख के चल सकते हैं कि बाजारों में क्या स्थिति है, किस तरीके से आप बाजारों में कामकाज होता हुआ आपको बाजारों में दिखाई दे रहा है। अब बात कर लेते हैं, हम लोग चर्चा करते हैं कि किस तरीके से गेहूं में बाजारों में कामकाज हो रहा है, गेहूं के बाजारों की क्या स्थिति है। गेहूं के बाजार की अगर हम बात करेंगे तो गेहूं के बाजारों में आप देख रहे हैं कि लगातार वीट में, गेहूं में छब्बीस सौ रुपये छब्बीस सौ रुपये के आसपास बाजारों में कामकाज हो रहा है। गेहूं में बाजारों में निचले स्तर से रिकवरी देखी जा रही है। चने में ऑलरेडी आप देख के चल सकते हैं, NewsMarkets24 ने जो लेवल दिया था वो कंप्लीट होता हुआ दिखाई दिया, उसके बाद बाजारों में करेक्शन जारी है। अब बाजारों में यहाँ से कितना करेक्शन आएगा ये भी आपको जानकारी जाननी है तो मॉर्निंग आप हमारा नाइन फोर्टी फाइव का शो स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहा होगा, वहाँ पर जाके आप डिटेल ले सकते हैं। अरहर के बाजारों में भी आप देखेंगे बाजारों में एक अच्छी स्टेबिलिटी के साथ ही कामकाज हो रहा है। मूंग का बाजार तिरासी सौ रुपये पर बाजारों में कामकाज बाजारों में देखा देखा गया है। जबकि अगर जयपुर सरसों की बात करेंगे तो जयपुर सरसों कल बासठ सौ पचास रुपये रही, दिल्ली सरसों इकसठ सौ रुपये, भरतपुर सरसों अट्ठावन सौ रुपये पे कामकाज रहा। तो बाजारों में मूवमेंट बहुत है। सलोनी सरसों छाछठ सौ रुपये के आसपास बाजारों में कामकाज होता हुआ बाजारों में नजर आया है। कल जैसे कि आपको मालूम है कि किस किस तरीके से सरसों में आप देख रहे हैं बीते दो से तीन दिन में उतार चढ़ाव के साथ ही कामकाज होता हुआ नजर आ रहा है। इससे पहले आपको बता देते हैं, बाजार खुलने से पहले मार्केट का ट्रेंड मार्केट का ट्रेंड सटीक विश्लेषण सुबह नौ बज के पैंतालीस मिनट के शो पे आप ज्वाइन हो सकते हैं। और किसी भी प्रकार के रेट्स के लिए एबी लाइव का ऐप एंड्रॉयड और आईफोन दोनों पे अवेलेबल है। ऑथेंटिकेट ऐप है, लास्ट पंद्रह साल से कंपनी रन कर रही है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिलेगा, आप उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्री सर्विस नहीं है, पेड सर्विस है। फिर मुलाकात करेंगे आप लोगों से नई खबर के साथ, तब तक आप लोग स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय Bharat। Bureau report, news market twenty four. नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel news market twenty four. आज की खबरों में हम बात करेंगे खाद्य तेल बाजार के बारे में। आज जानेंगे क्या कीमतें चल रही हैं खाद्य तेल के मार्केट में, सरसों, सोया, पामोलीन में, लोकल मिलों में, बाजारों में आज क्या कारोबार देखा जा रहा है, कैसा कामकाज और ट्रेंड मार्केट में आज आप देख सकते हैं। विस्तार से आपको इस बारे में बताएंगे, इसलिए आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। तो खाद्य तेल के बाजार के बारे में सबसे पहले सोयाबीन के बाजार के बारे में बात करते हैं। आज दस से लेकर बीस रुपए तक की गिरावट सोयाबीन के मार्केट में दर्ज करी गई है, बहुत ज्यादा तेजी नहीं है। सोया तेल में मंडियों में दाम बाजारों में स्थिर देखे जा रहे हैं। व्यापारियों का मानना है कि घरेलू उत्पादक मंडियों में सोयाबीन की आवक बराबर बनी हुई है, प्लांट जरूरत के हिसाब से खरीदारी कर रहे हैं। शिकागो में सोयाबीन, सोया तेल और मिल के दाम में हल्का सुधार देखा गया है, आ, लेकिन सरसों तेल को देखते हुए, जैसा कि हम आपको लगातार बताते आ रहे हैं कि सरसों तेल के सपोर्ट को देखते हुए सोया तेल में हल्की रिकवरी तो जरूर आ सकती है, लेकिन बड़ी तेजी का अनुमान बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा है। Brazil सोयाबीन उत्पादन चौदह सौ सत्तर लाख टन अनुमान के आसपास पहुंच चुका है, लेकिन बाढ़ से हुई क्षति इसमें शामिल नहीं है। यहाँ कटाई अट्ठानवे परसेंट तक पूरी हो चुकी है। अमेरिका में सोयाबीन बिजाई तेजी से बढ़ रही है। शिकागो में कल शाम कुछ कमजोरी मार्केट में देखने को मिली थी। वैश्विक आपूर्ति घटने की धारणा है और इसीलिए शिकागो सोया तेल में फिर मजबूती देखी जा सकती है। सोयाबीन में तेजी की संभावनाएं फिलहाल के लिए कम हैं। रेट के बारे में अगर बात करी जाए तो महाराष्ट्र में जो रेट देखा जा रहा है सोयाबीन में, वो उसमें लातूर में ऑक्टागन प्लांट का रेट सैंतालीस सौ तीस है, धनराज प्लांट में कीमतें सैंतालीस सौ पचहत्तर हैं, एरियम प्लांट का रेट सैंतालीस सौ बीस है। विजय प्लांट में कीमतें आज की सैंतालीस सौ तीस चल रही हैं। दुनिया में डिसाम प्लांट का रेट सैंतालीस सौ चालीस देखा जा रहा है। नाडिन में श्रीनिवास एग्रो प्लांट में आज की कीमतें छियालीस सौ तीस हैं। सोया ऑयल में महाराष्ट्र में रेट डिसाम प्लांट का नौ सौ पचपन चल रहा है। धनराज प्लांट में कीमतें नौ सौ पैंतालीस हैं। एग्रो प्लांट का रेट नौ सौ पैंसठ है और और गोयल प्लांट में नौ सौ पचहत्तर रुपये तक का आप बाजार में रेट देखकर चल सकते हैं। मध्य प्रदेश में प्रकाश प्लांट में कीमतें आज की सैंतालीस सौ पचहत्तर हैं। प्रेस्टीज प्लांट का आज का रेट सैंतालीस सौ पचास है। धनुका प्लांट में आज की कीमतें सैंतालीस सौ अस्सी है। शावरिया प्लांट में आज का रेट सैंतालीस अड़तालीस सौ रुपये देखा जा रहा है। और सोया ऑयल में मध्य प्रदेश में इसके अलावा धनुका प्लांट में आज का जो रेट है वो नौ सौ पचपन है। प्रकाश प्लांट में कीमतें नौ सौ साठ है। अभी प्लांट का रेट नौ सौ बासठ चल रहा है। महेश प्लांट में आप नौ सौ साठ रुपये तक का बाजारों में आप यहाँ से रेट देखकर चल सकते हैं। ओवरऑल मार्केट में जो आज का ट्रेंड है वो सोयाबीन को लेकर हल्का सा निगेटिव जरूर नजर आ सकता है। बहुत ज्यादा तेजी के साथ कारोबार देखा नहीं गया है। अब बात करेंगे कि किस तरह से कारोबार देखा जा रहा है। लोकल जो बाजार है यहाँ पर आप आज आ, क्या कीमतें चल रही हैं, कैसा कारोबार और ट्रेंड चल रहा है, आपको विस्तार से इस बारे में बताएंगे। मगर उससे पहले अगर आपको खाद्य तेल मार्केट संबंधित मार्केट के उतार चढ़ाव, तेजी मंदी की जानकारी विस्तार में चाहिए, अगर आप जानना चाहते हैं कि कैसा कारोबार आने वाले समय में खाद्य तेल के मार्केट में देखा जा सकता है, मार्केट प्रेडिक्शन क्या रह सकता है, तो आप हमारा मंडे टू फ्राइडे मॉर्निंग में होने वाला नाइन फोर्टी फाइव का जो लाइव सेशन होता है खाद्य तेल के मार्केट से संबंधित पूरी जानकारियों के लिए होता है, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप अभी व्हाट्सएप या कॉल करके हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आज देखा जाए विदेशी मार्केट से खबरें आ रही हैं कि मलेशिया पाम तेल उत्पादन स्टॉक में स्टॉक बढ़ने के साथ निर्यात में वृद्धि भी दर्ज करी गई है, जो कि के एल सी को मजबूत रखने में सहायक है। के एल सी जल्द ही चार हज़ार से लेकर बयालीस सौ की रेंज में आसपास कामकाज करता हुआ नजर आ सकता है। घरेलू मार्केट में अगर देखा जाए तो घरेलू बाजार में पाम तेल और सनफ्लावर तेल के दाम बाजारों में अच्छे तेज हैं। अन्य तेलों के दाम स्थिर हैं। मलेशिया में अगस्त महीने वायदे अनुबंध में पाम तेल के दाम अट्ठाईस रिंगिट कमजोर होकर चार हजार छह रिंगिट प्रति टन देखे गए। हालांकि शिकागो में सोया तेल के दाम मार्केट में तेज खुले हैं और घरेलू बाजार में खाद्य तेलों के भाव में हल्का सुधार और भी देखा जा सकता है। अब इसके अलावा बात करते हैं किस तरह से कारोबार देखा जा रहा है, क्या रेट चल रहे हैं लोकल मिलों में। तो वनस्पति में रेट आज पंद्रह किलोग्राम में सोलह सौ अस्सी है। पामोलिन में रेट पंद्रह किलोग्राम में पंद्रह सौ पचास, एक लीटर पामोलिन का रेट चौरानवे रुपये चल रहा है। सोया ऑयल में कीमतें पंद्रह किलोग्राम में सोलह सौ पच्चीस हैं। एक लीटर सोया ऑयल में रेट अट्ठानवे है। फॉर्चून में रेट पंद्रह लीटर में सोलह सौ नब्बे, एक लीटर का रेट एक सौ बीस देखा जा रहा है। बेस्ट चॉइस में सोया रिफाइंड में आज कीमतें एक लीटर में बानवे हैं। पामोलिन में आज का रेट अट्ठासी है। बिनौला में आज की कीमतें दस किलोग्राम में नौ सौ अस्सी है। सनफ्लावर का रेट दस किलोग्राम में नौ सौ अस्सी है। मूंगफली में आज की कीमतें दस किलोग्राम में चौदह सौ सत्तर देखी जा रही हैं। उत्तर प्रदेश में आज इसके अलावा होलसेल का जो रेट है राइस ब्रांड का वो बानवे है। सोया ऑयल में आज कीमतें निन्यानवे रुपये चल रही हैं। सोया का रेट सत्तानवे रुपये है। मस्टर्ड में आज की कीमतें एक सौ इक्कीस है। एक्सप्रा का रेट एक सौ उन्नीस है। पामोलिन में आप तिरानवे रुपये तक का बाजार में आप यहाँ से रेट देखकर चल सकते हैं। ओवरऑल आज मार्केट में जो ट्रेंड है वो आपको यहाँ से पॉजिटिव ही देखने को मिल सकता है। बहुत ज़्यादा गिरावट के साथ कारोबार देखा नहीं गया है। अब इसके अलावा बात करते हैं सरसों के बाजार के बारे में, तो सरसों के मार्केट में अच्छी बाजारों में तेजी देखी जा रही है। वैश्विक बाजारों से प्रोडक्शन बढ़ने की भी खबरें आ रही हैं। हैफेड सरसों बिक्री भाव चौवन सौ से पचपन सौ पचास के बीच दर्ज किया गया है। आज भी पंद्रह हजार एक सौ नवासी टन बिक्री की योजना बनाई जा रही है। इसमें कितनी बिड सफल होती है या नहीं होती ये स्पष्ट कह, ये कह पाना मुश्किल है। इसके दबाव की वजह से सरसों में सौ से लेकर डेढ़ सौ रुपए तक का मंदा आया था, जो कि अब रिकवरी की तरफ सरसों नजर आ रही है। भरतपुर के भाव कल शाम को अठावन सौ पचास रुपए के आसपास देखे गए। सुबह की तुलना में अठारह रुपए तक बाजार तेज था। सरसों में यहाँ से और भी मंदा नजर नहीं आ रहा है। भाव बढ़ने की प्रबल संभावनाएं नजर आ रही हैं। बड़े भाव में कुछ माल बेचकर आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। सरसों तेल जब जयपुर कच्ची घानी ग्यारह सौ पचानवे रुपये प्रति दस किलो के आसपास रह गया है, लेकिन मंदा बहुत ज्यादा नहीं है। ठहराव हो सकता है, लेकिन दोबारा से बाजार तेज होने की भी खबरें हैं। इसके अलावा बिनौला तेल में भी नौ सौ अस्सी रुपये तक मार्केट ऊपर की ओर जा सकता है। आपूर्ति बहुत ज्यादा नहीं है। और मूंगफली के बारे में अगर बात करते हैं तो चौदह सौ पचास पर मार्केट स्टेबल हो चुका है, लेकिन समय लेकर बढ़ने की संभावनाएं इसमें भी नजर आ रही हैं। हाफेड बिक्री खबरों की वजह से हल्का फुल्का दबाव बना बना हुआ है, लेकिन एकदम एकदम से अगर आप देखेंगे कि बड़ी गिरावट आएगी या फिर एक तरफा बाजार गिरेगा तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। दैनिक आवक इस वक्त छह लाख छह लाख पैंसठ हजार बोरों के आसपास की हुई है। पिछले कारोबारी दिवस में सात लाख पच्चीस हजार बोरों की आवक हुई थी। आवक घटने का भी काफी ज्यादा आपको असर देखने को मिल सकता है। प्रोडक्शन बढ़ने की भी काफी ज्यादा खबरें सरसों सीड में आ रही हैं। रेट के बारे में अगर बात करते हैं, बासठ सौ पचास का रेट जयपुर में है। दिल्ली में कीमतें इकसठ सौ, बरवाला का रेट सत्तावन सौ पचास है। ग्वालियर में आज कीमतें सत्तावन सौ पचास सरसों में है। हिसार का रेट आज का पाँच हजार आठ सौ है। गोलकोटा में आज कीमतें छह हजार हैं। मस्टर्ड ऑयल में एक्सप्रेस में आज कीमतें जयपुर में ग्यारह सौ इक्यासी, दिल्ली का रेट ग्यारह सौ पचपन चल रहा है। भरतपुर में आज कीमतें ग्यारह सौ साठ है। कच्ची घानी में रेट आज का जयपुर का ग्यारह सौ इक्यानवे है। कोटा कीमतें बारह सौ है। भरतपुर का रेट ग्यारह सौ अस्सी चल रहा है। ओवरऑल आज में जो ट्रेंड है सरसों को लेकर वो तो पॉजिटिव ही नजर आ रहा है। बहुत ज्यादा गिरावट के साथ आपको कारोबार मार्केट में देखने को नहीं मिलेगा। हाफेड हरियाणा की विभिन्न मंडियों में आज पंद्रह हजार एक सौ नवासी टन सरसों की निविदा के माध्यम से बेचेगी। जानकारों का मानना है कि हाफेड को समय सरसों का अच्छा भाव मिल रहा है, इसीलिए और भी सरसों की बिक्री हाफेड जारी रख सकती है।
बिक्री जारी रहती है तो कीमतों पर थोड़ा बहुत दबाव जरूर आएगा। उत्पादक मंडियों में सरसों में दैनिक आवक में भी कमी दर्ज करी गई है। व्यापारियों का मानना यह है कि दाम कमजोर होने से स्टॉकिस्ट बिकवाली भी कम कर रहे हैं, जिससे इस तरह चालू सीजन में सरसों का उत्पादन उद्योग के अनुमान में कम होने का अनुमान है। उसे देखते हुए आवकों में अब ज्यादा बढ़ोतरी नजर आएगी। कीमतों में तेजी के साथ गर्मी बढ़ने के साथ सरसों तेल की जो घरेलू मांग है उसमें हल्की सी गिरावट दर्ज करी गई है। इसके बावजूद सरसों में बहुत ज़्यादा मंदा आने के अनुमान नजर नहीं आ रहे हैं। ओवरऑल आज में ट्रेंड पॉजिटिव ही है और क्योंकि एक्सपायरी चल रही है, मंथ एंड चल रहा है, तो बाजारों में गिरावट पर खरीदारी करने के साथ साथ आप ऊपरी स्तर पर सतर्क जरूर रह सकते हैं। वक्त आने पर अपना टाइम टू टाइम खाद्य तेल के मार्केट में प्रॉफिट बुक करके जरूर चल सकते हैं। तो आज की खबरों में सिर्फ इतना ही। नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel NewsMarkets twenty four. आज की खबरें खास तौर से चने के मार्केट से आ रही हैं। चने के बाजार में स्टॉक लिमिट लगने के खतरे की वजह से बाजारों में गिरावट दर्ज करी गई है। कितनी गिरावट आई है और मार्केट में क्या है पूरी खबर आपको विस्तार से इस बारे में बताएंगे, इसलिए वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें। पच्चीस रुपए तक की गिरावट चने के बाजार में आ चुकी है। स्टॉक हिस्सों की मुनाफा वसूली से चने में कीमतों में लगातार गिरावट आ रही आई लगातार गिरावट देखी गई है। तिहत्तर सौ के आसपास जो रेट बाजार में चल रहा था वहां से मार्केट नीचे आकर इकहत्तर सौ पचास से लेकर इकहत्तर सौ पचहत्तर के आसपास हो गया है। व्यापारियों का मानना है व्यापारियों का मानना है कि केंद्र सरकार द्वारा चने पर स्टॉक लिमिट लगाने की खबर से बिकवाली का जो दबाव है वो काफी हद तक बढ़ा है। मौजूदा कीमतों में हल्की गिरावट और भी देखी जा सकती है। उत्पादक मंडियों में चने में दैनिक आवक काफी ज्यादा कम हो रही है क्योंकि चालू सीजन में उत्पादन अनुमान कम है और देखा जाए तो ऑस्ट्रेलिया में चने के आयात पड़ते महंगे हैं और ऑस्ट्रेलिया में नई फसल की जो आवक है वो अगस्त और सितंबर में बन सकती है। ऐसे में चने के दाम फिर आगे तेज होने का अनुमान है। व्यापारियों के अनुसार मिलर्स और स्टॉकिस्ट्स के पास चने का बकाया स्टॉक ज्यादा है, इसीलिए समय समय पर प्रॉफिट बुकिंग भी देखी जा सकती है। जो रेट चल रहा है चने का, अगर इस बारे में बात करी जाए तो डेढ़ सौ रुपए तक बाजारों में चने का दाम इस अब तक घट चुका है। आज भी पच्चीस रुपए तक की तेजी है। दिल्ली में राजस्थान में चने के जो दाम हैं वो इकहत्तर सौ पचहत्तर से लेकर बहत्तर सौ के बीच देखे जा रहे हैं। मध्य प्रदेश के चने के दाम एक सौ पच्चीस रुपए घटकर इकहत्तर सौ पचास से इकहत्तर सौ पचहत्तर रुपए के बीच मार्केट में आपको यहाँ से देखने को मिल सकते हैं। दैनिक आवक पहले की तुलना में काफी ज्यादा कम है, उत्पादन भी बाजारों में कम देखा जा रहा है और जो स्टॉक लिमिट जो लगाने की खबरें हैं उसकी वजह से एकदम से बाजारों में गिरावट दर्ज करी गई है। ओवरऑल मार्केट में जो आज चने का जो ट्रेंड देखा जा रहा है वो आपको निगेटिव ही देखने को मिल सकता है। तो आज खबरों में सिर्फ इतना ही। नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel NewsMarkets twenty four. खबरों में आज हम बात करेंगे कृषि बाजार के बारे में। आज जो खबरें आ रही हैं वो खास तौर से चीनी यानी शुगर के मार्केट से आ रही हैं। चीनी के बाजार को लेकर कोटा आने की खबरें सामने आ रही हैं। मई की तुलना में कोटा कम आने से चीनी के भाव जून में मजबूत रहने की संभावनाएं हैं। जून के लिए लगभग पच्चीस लाख पचास हजार टन चीनी का फ्री सेल कोटा निर्धारित किया गया है। चीन की घरे चीनी की घरेलू मांग और खपत दो हज़ार तेईस से दो हज़ार चौबीस के वर्तमान मार्केटिंग सीजन अक्टूबर सितंबर के दौरान बढ़कर दो सौ नब्बे लाख टन के एक नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच जाने का अनुमान है, जो कि दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस सीजन की खपत दो हज़ार दो सौ अस्सी लाख टन से दस लाख टन या करीब करीब चार परसेंट तक ज्यादा है। हालांकि उद्योग विश्लेषक जो हैं उनका मानना यह है कि पूरे देश में अप्रत्याशित सबसे प्रचंड गर्मी का प्रकोप रहने और आम चुनाव का अभियान चलने के कारण चीनी की डिमांड और खपत में वृद्धि हो सकती है, जबकि सरकारी अधिकारियों का ये कहना है कि चीनी में खपत चीनी की खपत में होने वाला ये इजाफा सामान्य है, क्योंकि एक तो लोगों की आमदनी बढ़ रही है और दूसरे इसकी खाद्य शैली में भी बदलाव आ रहा है। जून दो हज़ार तेईस के लिए अगर देखा जाए तेईस लाख पचास हजार टन बिक्री का कोटा जारी किया गया था, जो कि इस इस मुकाबले इस बार कोटा दो लाख बढ़कर आया है मार्केट में। तो इस कोटे का जो असर है वो बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। चीनी के बाजार में बहुत ज़्यादा आपको गिरावट देखने को नहीं मिल सकती है। डिमांड अच्छी होने की वजह से आने वाले टाइम में और भी तेजी बनी रह सकती है। रेट के बारे में बात करते हैं। चीनी के मार्केट में उत्तर प्रदेश में मिलों में अकबरपुर ग्रुप में रेट उनतालीस सौ पचहत्तर है। तुलसीपुर ग्रुप में आज की कीमतें उनतालीस सौ सत्तर चल रही हैं। रोजा गांव में रेट उनतालीस सौ सत्तर है। बलरामपुर का रेट उनतालीस सौ सत्तर है। बिहार में कीमतें चीनी की हरिनगर में उनतालीस सौ साठ है। रामदेव में चीनी में जो आज का रेट है वो सैंतीस सौ पचपन रुपए चल रहा है। मीडियम लेवल में आज का रेट अड़तीस सौ पच्चीस है। शक्ति मिल में स्मॉल लेवल में कीमतें सैंतीस सौ पचानवे है। मीडियम लेवल का रेट अड़तीस सौ पैंसठ है। ओवरऑल आज में ट्रेंड आपको पॉजिटिव ही देखने को मिलेगा। डिमांड और खपत होने की वजह से चीनी में बहुत ज्यादा गिरावट फिलहाल आने का अनुमान नजर नहीं आ रहा है। तो आज की खबरों में सिर्फ इतना ही। वीडियो अगर आपके लिए यूजफुल होता है तो आप वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगली खबरों के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay safe. Thanks for watching. Bureau report, news market twenty four.